Hey guys, Riya study में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि आपको मेरे सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
Hey guys, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ माई लास्ट डचेस, जो कि एक शानदार पोएम है जिसे कि लिखा है ROBERT BROWNING ने। देखिए, ROBERT BROWNING जो है ये विक्टोरियन एज के बहुत ही रिनाउंड पोइट हैं और जिन्हें कि ड्रामेटिक मोनोलोग के लिए स्पेशली जाना जाता है। यानी ड्रामेटिक मोनोलोग की शुरुआत ही इन्होंने की और ये मान सकते हैं कि ड्रामेटिक मोनोलोग के फील्ड में इन्हीं का नाम सबसे ऊपर है। इनके बहुत ही बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही शानदार वर्क्स आए हैं ड्रामेटिक मोनोलोग के। देखिए, जो माई लास्ट डचेज है ये भी इसी पर बेस्ड है, यानी ड्रामेटिक मोनोलोग के फॉर्म में ही इसे लिखा गया है। अब आप पूछेंगे ड्रामेटिक मोनोलोग क्या है? देखिए, ड्रामेटिक मोनोलोग वो होता है जिसमें कि स्पीकर एक ही होता है, यानी एक स्पीकर लिसनर, और लिसनर जो हैंगे वो कितने भी हो सकते हैं, लेकिन स्पीकर हमेशा एक ही होगा। ठीक है, लिसनर्स कितने भी हो सकते हैं। अब इस पोएम को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा ओवरऑल व्यूज़ देख लेते हैं हम। तो जो माई लास्ट डचेज है ये इसका सेकंड एडिशन है, यानी इसका जो फर्स्ट पब्लिश्ड टाइटल था वो इन इटली था। ठीक है, इन इटली उसका फर्स्ट पब्लिश टाइटल। ये जो माई लास्ट डचेस दिया गया है, ये प्रेजेंट टाइटल जो दिया गया है माई लास्ट डचेस, ये इसका सेकंड एडिशन में इसका नाम रखा गया था और ये वास्तव में इसका रियल टाइटल बन चुका है आज। ठीक है, जैसे कि स्पीकर और लिसनर की बात करें अगर, तो जैसे कि ROBERT BROWNING की एक पोएम है द ग्रामेरियंस फ्यूनरल, उसमें एक स्पीकर है और बहुत सारे लिसनर हैं, यानी एक स्पीकर हो सकता है, लिसनर कितने भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं इस पोएम का स्पीकर कौन है, तो इस पोएम में जो स्पीकर है वो इटालियन ड्यूक है। उसका नाम तो यहाँ पर क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन इटालियन ड्यूक है। ROBERT BROWNING ने ये क्लियर नहीं किया गया है कि who is the Italian duke. लेकिन अगर सोर्स की बात करें हम, तो सोर्स जो है इसका अल्फोंसो सेकंड जो है, देखिए सोर्स की बात करें तो ड्यूक यहाँ पर अल्फोंसो सेकंड है जो कि एस्टे फैमिली से बिलोंग करता है, और उसकी जो फर्स्ट डचेस थी लुक्रेजिया, उसका नाम था लुक्रेजिया, जो कि डॉटर थी ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस की बेटी थी, और वो बहुत ही ज़्यादा पैसे वाले थे और बहुत ही दहेज लेके आई थी वो जब शादी हुई थी इनकी। यानी जो पहली डचेस है जो मर चुकी है, जिसके बारे में ये पोएम लिखी गई है माई लास्ट डचेस, वो उस डचेस की बात कर रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जो डचेस है उसकी मर चुकी है, यानी उसकी मर्डर उसको करवा दिया है, जो खुद ड्यूक ने अपनी पत्नी का मर्डर करवा दिया है। अब वो कैसे करवाया ये सब हम जानेंगे इसमें। तो बात करते हैं कि वो जो ड्यूक यानी डचेस जो थी ल्यूक्रेजिया, जो कि ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस की बेटी थी, जो बहुत दहेज लेके आई थी, लेकिन इनका जो रिलेशनशिप था यानी मैरिटल जो लाइफ थी इनकी, जो वैवाहिक जीवन था वो बिल्कुल भी मतलब हैप्पी नहीं था, हैप्पी लाइफ नहीं थी इनकी, यानी बहुत ही इनकी मिस्ट्री थी एक कह सकते हैं। जो ड्यूक था क्योंकि वो बहुत पजेसिव था अपनी डचेस को लेकर कि यार वो इससे भी वैसे ही रेस्पॉन्ड करती है, मतलब वो ये चाहता था कि जो मुझे रेस्पॉन्ड मिले वो किसी और को ना मिले। लेकिन डचेस बहुत ही इनोसेंट डचेस थी वो, और वो सभी के साथ बड़े प्यार से डील करती थी, सभी को मुस्कुराते हुए जवाब देती थी। तो ड्यूक को ये बात पसंद नहीं थी। अब उसने ये बात कभी क्लियर भी नहीं की डचेस से, अगर वो क्लियर कर देता तो डचेज अपने जो बिहेव है उसमें थोड़ा सा चेंज लाती, लेकिन ड्यूक ने कभी ये बात क्लियर नहीं की और ड्यूक धीरे धीरे इन चीज़ों को नोटिस करता गया और बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता था वो इस बात को लेके। और एक दिन तो उसे इतना गुस्सा आया कि उसने कमांड दे दिया, आदेश दे दिए और उसने क्या किया, अपनी ही डचेज को मरवा दिया। अब यहाँ पर जो स्टोरी स्टार्ट होएगी यहाँ पर, तो ये जो स्टोरी है वो इस तरह से स्टार्ट होती है कि जो ड्यूक है उसकी पहली डचेस तो मर चुकी है, अब उसके पास शादी का एक प्रपोजल आता है, यानी प्रस्ताव आता है, वो आता है टायरोल है, टायरोल का जो टायरोल एक जगह है वहाँ का एक काउंट है, वो अपनी बेटी के लिए एक प्रपोजल भेजता है, अपने एक दूत को, मैसेंजर को भेजता है वो इसके पास, जो कि इसका प्रपोजल लेके आया है। तो इसी तरह ये जो अभी यहीं से ये पोएम स्टार्ट होगी, उसके घर पर मैसेंजर आ रहा है, वो अपनी डचेस के, उसने एक पोर्ट्रेट भी बनवाई अपनी डचेस की, एक बहुत ही शानदार पोर्ट्रेट बनवाई, तो उसको उसके बारे में वो बता रहा है। तो वो ड्यूक से बातचीत कर रहा है, ड्यूक जो है, सॉरी ड्यूक जो है वो बातचीत कर रहा है जो मैसेंजर है उससे। तो यहाँ पर स्पीकर है वो इटालियन ड्यूक है और जो मैसेंजर है, जो सॉरी लिसनर जो है वो है मैसेंजर, जो कि मैसेंजर किसका है, मैसेंजर ऑफ काउंट, यानी काउंट जो पद है, काउंट जो एक पर्सन है उसका एक मैसेंजर है, ठीक है। तो जो पोएम है ये स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, जो पोएम है वो स्टार्ट होती है, तो पोएम में क्या होता है कि जो ड्यूक है, जो कि स्पीकर है हमारा, जिसके माध्यम से हमें पता चलेगा कि पोएम में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, उसके सामने वाले कैसा बिहेव कर रहे हैं, तो वो सभी चीज़ें हमें स्पीकर के माध्यम से पता लगती हैं। अब यहाँ पर लिसनर जो है वो काउंट का एक मैसेंजर है, लिसनर। अब अब जो लिसनर उसके घर पे आया है तो वो सबसे पहले उसको आर्ट गैलरी में ले जाता है, जहाँ पर उसकी जो डचेस थी, लास्ट डचेस, यानी जो उसकी डचेस जो मर चुकी है, उसकी एक पोर्ट्रेट रखी हुई है, बनी हुई है, जो उसने बनवाई थी चित्रकार से, तो वो उस पोर्ट्रेट के बारे में उसे बता रहा है। तो जो पोएम है वो स्टार्ट होती है, that is my last duchess, यह है मेरी लास्ट डचेज यानी आखिरी डचेज, यानी जिसकी मृत्यु हो चुकी है। पेंटेड ऑन द वॉल, जिसे कि चित्रित किया गया है दीवार पर। दीवार पर चित्रित किया गया है, इससे मतलब यही है दोस्तों कि दीवार पर चित्रित करने से मतलब है उसका एक पोर्ट्रेट बनवाया गया है, ठीक है। लुकिंग एज, और ये दिख रहा है लुकिंग यानी ऐसा चित्र दिख रहा है एज if मानो कि शिवर अलाइव, वह जीवित हो। देखिए कहने का सेंस यही है, जीवित होने का मतलब काफ़ी जीवंत प्रतिमा बनाई है चित्रकार ने और उसकी तारीफ़ की जा रही है यहाँ पर ड्यूक के द्वारा, यानी ड्यूक उसकी तारीफ़ कर रहा है कि यार कितनी शानदार, मतलब देखो उसको बता रहा है अपने लिसनर को, यानी जो मैसेंजर वहाँ पर आया है उसको वो बता रहा है कि देखो कितनी शानदार पेंटिंग बनाई है और कितनी जीवंत लग रही है। I call that piece a wonder. Piece यहाँ पर पीस यानी टुकड़ा, यहाँ पर जो पीस वर्ड है ये ये वर्ड यहाँ पर आया है उस पोर्ट्रेट के लिए, जो पोर्ट्रेट वहाँ पर दीवार पर टंगी हुई है उस पोर्ट्रेट के लिए यूज़ किया गया है piece. I call that piece, मैं इस चित्र को पुकारता हूँ अ वंडर, एक आश्चर्य, यानी मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य की बात है कि कितनी जीवंत लग रही है, यानी जब भी मैं इसे देखता हूँ तो ऐसा लगता है मानो कि साक्षात मेरे सामने मेरी डचेस खड़ी हो, मेरे सामने बैठी हो।
अब बात कर रहा है कि Fra Pandolfo's hands worked busily a day. Fra Pandolfo यहाँ पर एक पाद, यानी ये कोई पादरी नहीं है, फ्रा मीन्स तो फ्रायर होता है, एक पादरी। देखिए पैंडोल्फ जो है यहाँ पे एक चित्रकार है जिसका पूरा नाम है फ्रायर पैंडोल्फ। अब उसने यहाँ पर पादरी इसलिए लगा दिया उसके आगे, वो आपको आगे पता चलेगा क्यों लगाया है, ठीक है। फ्रा पैंडोल्फ यहाँ पर एक चित्रकार का नाम है जो कि काफ़ी यू नो इम्पॉर्टेंट है, मोस्टली एग्जाम्स में से पूछा भी जाता है कि what is the name of the painter. तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि फ्रा पैंडोल्फ जो है ये चित्रकार का नाम है। अब आगे वो बता रहा है कि फ्रा पैंडोल्फ्स हैंड की जो चित्रकार फ्रा पैंडोल्फ हैं उनके हाथों ने, फ्रा पैंडोल्फ्स हैंड्स, फ्रा पैंडोल्फ के हाथों ने वर्कड यानी कार्य किया, बिजीली यानी व्यस्त होकर, अ डे एक दिन, यानी एक पूरा दिन लगा था फ्रा पैंडोल्फ के हाथों को काम करने में, यानी उस चित्र को बनाने में। काम कौन सा था? चित्र बनाने का। तो उस पोर्ट्रेट को तैयार करने के लिए उसे एक पूरा दिन लगा था। एंड there, और देखो वहाँ पर she stands, वह खड़ी है, खड़ी है मतलब उस पोर्ट्रेट के अंदर उसका चित्र है। देखो अब तैयार है वो, बिल्कुल वहाँ पर आपके सामने खड़ी है। पूरा एक दिन लगा था चित्रकार को। Will it please you sit and look at her. अब एक आदेश दे रहा है, आदेश भी दे रहा है और बड़े प्यार से भी कह रहा है उस मैसेंजर से, will it please you sit and look at her, क्या आप अब कृपया बैठेंगे और उसकी तरफ देखोगे। I said Fra Pandolfo, मैंने फ्रा पैंडोल्फ क्यों कहा पता है तुम्हें? I said मैंने कहा Fra Pandolfo by design, by design यानी डेलिबरेटली, जानबूझकर कहा मैंने, डिज़ाइन यहाँ पर डेलिबरेटली यानी जानबूझकर, मैंने यहाँ पर फ्रा पैंडोल्फ जानबूझकर कहा। For never read strangers like you, for क्योंकि नेवर रीड, रीड यानी आस्क, ताकि कभी भी पूछा ना जाए स्ट्रेंजर्स जो अजनबी है, लाइक you तुम्हारे समान, तुम्हारे समान जो अजनबी है, ताकि वो कभी ना पूछे दैट पिक्चर्ड कॉन्टिनेंस, उस तस्वीर में चित्रित चेहरे के बारे में। देखिए तस्वीर में चित्रित चेहरे के बारे में कभी ना पूछे। देखिए दोस्तों बात समझने की कोशिश करें कि यहाँ पर जो स्पीकर है, जो ड्यूक है, उसके माध्यम से हमें पता चल रहा है कि देखिए वो ये बात कह रहा है कि तुम्हारे समान अजनबी कभी ना पूछे, यानी उसने भी पूछा था ये बात, उसने भी कुछ ना कुछ डचेस के चित्र के बारे में कुछ पूछा था, तभी वो कह रहा है कि तुम्हारे समान जो अजनबी है ताकि वह कभी नहीं पूछे, इसलिए मैंने फ्रा पैंडोल्फ, यानी चित्रकार का नाम तो पैंडोल्फ ही था, लेकिन मैंने उसके फ्रा यानी पादरी इसलिए लगा दिया ताकि किसी को शक नहीं होए कि यार चित्र चित्र को देखकर कि इतना शानदार चित्र है, उसमें जो डचेज है वो इतना मुस्कुरा रही है तो क्या उसका कहीं चित्रकार से चक्कर तो नहीं था, इसलिए मैंने फ्रा लगा दिया ताकि लोगों को लगे यार पादरी है तो इसलिए कुछ ज़्यादा उल्टा सीधा ना सोचे, इसलिए मैंने फ्रा लगा दिया इसके आगे। इसलिए वो कह रहा है I said Fra Pandolfo, मैंने फ्रा पैंडोल्फ जान पूछ के यानी बाय डिज़ाइन यानी जान पूछ के मैंने कहा फॉर नेवर रीड, ताकि कभी ना पूछा जाए स्ट्रेंजर्स जो अजनबी है लाइक you तुम्हारे समान, यानी तुम्हारे समान ही जो अजनबी आते हैं मेरे घर पर कभी कभी, तो उनके द्वारा कभी पूछा नहीं जाए दैट पिक्चर्ड कॉन्टिनेंस, उस तस्वीर में चित्रित चेहरे के बारे में, द डेप्थ गहराई के बारे में, एंड पैशन और जो संवेग है ऑफ इट्स अर्नेस्ट ग्लांस, इसकी जो गंभीर नज़रें हैं यानी इसकी जो गंभीर निगाहें हैं उनके बारे में कभी भी कभी भी कोई प्रश्न मुझसे नहीं पूछा जाए, ठीक है। बट टू माई सेल्फ, लेकिन मेरे प्रति, अब वो बता रहा है कि यानी मैंने, मैं तो किसी से भी बताता हूँ ना कि किसने बनाई ये चित्र, तो मैं उसके आगे फ्रा लगा देता हूँ, फ्रा पेंडोल्फ ने बनाई है भाई, ठीक है, मैं फ्रा पेंडोल्फ बोल देता हूँ, ताकि कोई भी मुझसे, कोई भी अजनबी आए मेरे घर पे, मुझसे कभी ना पूछे इसके बारे में कि यार तस्वीर में चित्र चेहरा इतनी गहराई कैसे आ गई, यार गहराई, यानी कभी वो मुझसे पूछ लें यार तस्वीर में इतनी गहराई कैसे आ रही है, यानी इसके संवेग बता रहे हैं, इसकी नज़रें इतनी तीक्ष्ण लग रही है कि यार ऐसा लग रहा है मानो कि पता नहीं किसको देख के मुस्कुरा रही है ये डचेज, ठीक है। तो इसीलिए मुझे डर लगता है कहीं लोग मुझसे ऐसा ना पूछे कि कहीं तुम्हारी वाइफ डचेस का किसी से चक्कर तो नहीं था उस चित्रकार से, तो इसीलिए मुझे डर लगता है, तो मैं फ्रा पेंडोल्फ उसके आगे लगा देता हूँ। अब आगे जो स्पीकर है वो कह रहा है कि but to myself they turned, they यहाँ पर आ रहा है लोगों के लिए, उन अजनबियों के लिए आ रहा है जो उसके घर पर आ जाते हैं कभी कभी, तो उनके लिए कह रहा है बट टू माई सेल्फ, लेकिन मेरे प्रति यानी मेरी तरफ दे टर्नड, वे मुड़ जाते हैं, यानी आते हैं ना कभी कभी जब चित्र को देखते ही सीधे मेरी तरफ मुड़ के क्या कहते हैं वो, आगे बताएंगे। बट टू माई सेल्फ, लेकिन मेरे प्रति दे टर्न, वे मुड़ जाते हैं। Since none puts by the curtain, अब बीच में बात काटते हुए कह रहा है चूंकि नन कोई भी व्यक्ति नहीं, नन यानी कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है, पुट्स बाई जो कि रख सके the curtain इस पर्दे को, I have drawn for you जिसे कि मैंने तुम्हारे लिए खींचा है, यानी पर्दे के अंदर था वो चित्र, यानी पर्दे के पीछे एक तस्वीर लगी हुई थी, तो वो उससे कह रहा है कि यानी मैंने जो पर्दा तुम्हारे लिए खींचा है ना यहाँ पर इस तस्वीर को दिखाने के लिए, तो कोई भी इतना साहस नहीं कर सकता जो आते ही खींच ले, मैं ही दिखा सकता हूँ, बट I सिवाय मेरे, यानी सिवाय मेरे कोई भी ऐसा नहीं है जो इस तर-, पर्दे को खींच सके तुम्हारे लिए। अब वापस बात को रिपीट करते हुए, बा-, बात को कंटिन्यू करते हुए कह रहा है कि but to myself they turn, मेरे प्रति वे मुड़ जाते हैं, यानी लोग कभी भी आते हैं ना तो मेरे प्रति मुड़ जाते हैं तस्वीर को देखते ही। एंड सीम्ड, और ऐसा प्रतीत होता है मानो कि एज, मानो कि दे वुड आस्क मी, वे मुझसे पूछेंगे, यानी तस्वीर को देखते मुझे डर लगता है कि यार अब तस्वीर देख ली, अब मेरे तरफ मुड़ेंगे, अब मुझसे क्या पूछेंगे। एंड सीम्ड, और ऐसा प्रतीत होता है as they would ask me, जैसे कि वो मुझसे पूछेंगे। If they dust, dust यानी ब्रेव, यानी डस्ट यानी होता है करेज, यानी यदि उनमें साहस है, if they dust यानी यदि उनमें साहस है, यानी वैसे तो मैं इतना खतरनाक हूँ कि मुझसे साहस नहीं करता कोई पूछने का, लेकिन अगर साहस रखता है ना वो इंसान, तो वह डस्ट, यदि वे साहस रखता है, यदि कोई भी आता है, कोई पर्सन हो या कोई भी इंसान आए, यदि उसमें साहस है तो क्या करेगा, वो क्या पूछता है मुझसे, how such a glance came there, कि इस प्रकार की ग्लांस यानी दृष्टि कैम there वहाँ पर कैसे आ गई, यानी उस तस्वीर में इस प्रकार की दृष्टि, कैसी गंभीर निगाहें, जैसे कोई प्रेमी या कोई यानी इस तरह की गंभीर निगाहें कैसे आ गई वहाँ पर। सो, इसीलिए not the first are you, तुम पहले नहीं हो। अब जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि स्पीकर की बातों से पता चल रहा है कि उसने भी पूछा था, यानी लिसनर ने भी पूछा था उससे कि यार ये तस्वीर में कैसे आ गई इतनी इतनी जो ग्लांस है, गंभीर निगाहें कैसे आ गई। तो इसलिए वो कह रहा है कि not the first are you, तुम पहले नहीं हो, टू टर्न जो मुड़ते हो, एंड आस्क दस और इस प्रकार पूछते हो। यानी उसने भी पूछा था मतलब कि तुम पहले नहीं हो, मेरे जो जो भी आता है ना इस तस्वीर को देखता है वो यही पूछता है मुझसे, इसलिए वो कह रहा है not the first are you, तुम पहले नहीं हो, टू टर्न जो मुड़ते हो, एंड आस्क दस और इस प्रकार पूछते हो। सर, अब वो कह रहा है कि श्रीमान, it was not her husband's presence only, ये केवल उसके पति की उपस्थिति नहीं थी। उस तस्वीर के लिए कह रहा है, डचेस के लिए कह रहा है कि it was not her husband's presence only, यानी मैं उपस्थित था, ऐसा ऐसा नहीं कि मुझे देख के मुस्कुरा रही थी वो वहाँ पे। सब बात समझने की कोशिश कीजिए। वो कह रहा है कि सर श्रीमान, it was not her husband. अब हर हस्बैंड यानी उसका पति कौन है, ड्यूक है खुद। खुद के लिए कह रहा है कि it was not her husband's presence only, ये केवल उसके पति की उपस्थिति नहीं थी। Called that spot of joy, जिसने बुलाया उस प्रसन्नता भरी लालिमा को। अभी देखिए जैसा पहले के बताया गया उसमें उसकी निगाहें, मुस्कुराहट, तो देखिए वो कह रहा है कि जिसने बुका कॉल्ड, जिसने पुकारा, जिसने कि बुलाया, दैट स्पॉट ऑफ जॉय, उस प्रसन्नता की लालिमा को, इनटू द डचेस चिक, उस डचेस के गालों पर, यानी उसके गाल इतने ब्लश कर रहे थे, तो ये इसका कारण उसके पति की उपस्थिति नहीं थी कि उसका पति वहाँ पर उपस्थित था फ्रा पेंडोल्फ के साथ पूरे दिन भर चित्र बनाने में। उसका मतलब वास्तव में जो चित्र बनाया था फ्रा पेंडोल्फ ने इतना रियलिस्टिक लग रहा था, इतना मतलब मतलब अलाइव, इतना जीवंत लग रहा था मानो कि वास्तव में वो डचेस बैठी हो। और वो कह रहा है कि ये जो यहाँ पर जो प्रसन्नता की लालिमा है जो डचेस के गालों पर आ रही है, ये उसके पति की उपस्थिति के कारण नहीं था। अब आगे कह रहा है परहेप्स शायद फ्रा पेंडोल्फ चांस टू से। अब एक बात तो ये भी कह रहा है कि पति की उपस्थिति नहीं है, और दूसरी बात उदाहरण भी दे रहा है वो कि हो सकता है शायद कि जो फ्रा पेंडोल्फ यानी जो चित्रकार है, चांस उसे, चांस यानी इत्तेफाक से उसने टू से यानी कह दिया होगा, हो सकता है कि उसने इत्तेफाक से कह दिया होगा हर मेंटल लैप्स कि उसका जो चोगा है यानी उसका जो वस्त्र है over my lady's wrist too much, कि मेरी जो पत्नी है उसकी कलाई पर अत्यधिक आ गया। उसने ऐसा कह दिया होगा कि यार डचेस आपकी जो कलाई पर जो आपने जो कपड़ा पहन रखा है यानी जो चुन्नी उन्नी लगा रखी है आपने, जो आपकी कलाई पर बहुत ज़्यादा लटक रही है, तो इस वजह से क्या पता हंसी आ गई उसको। या फिर एक और बात कह रहा है कि और पेंट, पेंट यानी चित्रकार के लिए, पेंटर के लिए आ रहा है यहाँ पर कि और या फिर जो चित्रकार है, पेंटर है, उसने मस्ट नेवर होप, उसने कभी आशा नहीं की होगी टू रिप्रोड्यूस, उत्पन्न करने की द फेंट, उस फेंट हाफ फ्लश, उस अर्ध चमक को that dies along her throat, यानी वो जो गालों में ब्लश है ना वो उसके गले तक जा रहा था ब्लश, इतना ब्लश आ रहा था, तो उसने क्या पता इतनी कल्पना ही नहीं की हो कभी।
सच स्टफ वॉज कर्टेसी, लेकिन इस प्रकार की जो स्टफ यानी सच स्टफ इस प्रकार की जो बकवास है यहाँ पर, तो वो जो है ये कर्टेसी ये बड़ी शिष्टाचार थी, साहस युक्त थी कह सकते हैं। She thought उसने ऐसा सोचा, एंड कोज और वह कारण बन गई, और वह कारण बनी इनफ पर्याप्त रूप से फॉर कॉलिंग अप बुलाने के लिए दैट स्पॉट ऑफ जॉय प्रसन्नता की लालिमा को। यानी उसकी बातें सुन सुनकर उसे हंसी आ गई होगी, ये भी हो सकता है। ऐसा नहीं था कि उसका उसका चक्कर था, मतलब खुद ही अपने आप वो मैसेंजर ने तो कुछ कहा नहीं उससे, थोड़ा बहुत कुछ पूछा होगा, लेकिन बेचारा आगे से आगे वो क्या कर रहा है, वो एक्सक्यूज़ देते जा रहा है कि यार ऐसा कुछ नहीं था। तो बताता जा रहा है वो कि हो सकता है कि यार उसने सोचा होगा और उसकी बातें सुन सुनकर हंसी आ गई होगी उसे किसी बात पर, इसलिए उसने उसके गालों पर इतनी चमक आ रही है। एंड कोज और वो कारण बन गई इनफ पर्याप्त रूप से फॉर कॉलिंग अप बुलाने के लिए दैट स्पॉट ऑफ जॉय प्रसन्नता की लालिमा को, यानी गालों पर कैसी लालिमा आ गई इस कारण आ गई होगी शायद, क्या पता उसने मजाक से कुछ बात कह दी हो। अब आगे बता रहा है वो अपनी डचेस की क्वालिटीज़ बता रहा है कि शी हैड अ हार्ट, अरे वो एक हृदय भी रखती थी। शी हैड अ हार्ट, वो एक हृदय रखती थी, हृदय रखना यानी बहुत दयालु थी। हाउ शैल आई से, लेकिन मैं कैसे कहूँ, अब ये बात तो मैं कैसे कहूँ, उसको पता था कितनी दयालु थी, जिस जहाँ किसकी तरफ भी देखे, जिसकी तरफ भी देखे मुस्कुरा देती थी यार, उसको पसंद तो नहीं थी ये बात, इसलिए वो कह रहा है हाउ शैल आई से, अरे कैसे कहूँ मैं। Too soon made glad, too soon बहुत ही शीघ्र मेड ग्लेड प्रसन्न हो जाती थी वो, यानी कोई भी कुछ भी कर दे उसके लिए जरा सा बड़ी खुश हो जाती थी, मुस्कुरा देती थी यार, ये, ये कोई बात होती है। टू सून मेड ग्लेड, इतनी शीघ्र ही वो क्या हो जाती थी, प्रसन्न हो जाती थी। टू ईजीली इम्प्रेस्ड, और बहुत ही आसानी से प्रभावित हो जाती थी, कोई भी कुछ भी कर दे बहुत ही इम्प्रेस हो जाती थी, बड़ी मुस्कुरा देती थी उसकी तरफ। She liked whatever she looked on, she liked वह पसंद करती थी, वॉट एवर जो कोई भी चीज़ शी लुक्ड ऑन देखती थी, यानी वो जो कुछ भी चीज़ देखती थी ना उसे पसंद करती थी। And her looks went everywhere, और ये बात समझिए दोस्तों, हर लुक्स वेंट एवरीवेयर, उसकी जो निगाहें थी वेंट एवरीवेयर, वो प्रत्येक जगह जाती थी, हर चीज़ की तरफ देखती थी, हर इंसान की तरफ देखती थी, और जिसकी तरफ भी देखती थी उसे पसंद करती थी, यानी हंसने लगती थी। अब आगे कह रहा है कि सर श्रीमान, इट वॉज ऑल वन, ये क्या थी ऑल वन, यानी इट, इट यहाँ पर आ रहा है उसकी जो नज़रें थी उनके लिए आ रहा है कि उसकी जो निगाहें थी, उसकी जो लुक्स था, इट वॉज ऑल वन, सभी के लिए एक था, यानी सबको एक नज़रिए से देखती थी। अब यार मैं तो उसका हस्बैंड हूँ, मुझे भी वैसी नज़र से, किसी नौकर को भी वैसी नज़रिए से, और किसी को भी, सामान्य इंसान को भी वैसे ही देखती थी। अब कुछ तो फ़र्क रखना चाहिए था ना उसे। अब इसको ये बात चुभती थी अंदर अंदर, लेकिन उसने कभी डचेस से ये बात नहीं कही। अब एक बार कह देता तो क्लियर हो जाती बात। अब वो आगे बता रहा है sir it was all one, लेकिन उसकी जो निगाहें थी सभी के लिए एक थी।
My favour at her breast, यानी मेरा जो फेवर, यानी कहने का मतलब है कि मैं कभी भी दयालुता दिखाता था ना उसके प्रति, तब भी वो एक ही जैसी रहती थी। यानी लोगों के साथ जो कोई भी उसके अच्छा प्रशंसा करता था, अच्छा व्यवहार करता था, उसके साथ भी वही व्यवहार, मेरे साथ भी वही व्यवहार। अब आगे बता रहा है वो स्टोरी एक, अ, मतलब उसकी डेली रूटीन का क्या काम था, the dropping of the daylight in the west, in the west, dropping of the daylight in the west एक फ्रेज है जिसका मतलब है सूर्यास्त के समय। सूर्यास्त के समय क्या हुआ कि the bows of cherries, cherry फलों का एक गुच्छा था, सम ऑफिशियस फूल, कोई सहायक मूर्ख लेकर आ गया। ठीक है, सहायक मूर्ख जो था कोई, कहने का मतलब है कि कोई उसका सर्वेंट था, वो क्या हुआ, चेरी फलों का गुच्छे को ब्रोक तोड़कर ले आया इन द ऑर्चर्ड, बगीचे में से, फॉर हर उसके लिए, उसके लिए कोई क्या तोड़ कर ले आया, बगीचे में से उसके लिए चेरी फलों का गुच्छे को तोड़ कर ले आया। लाता था तब भी वही मुस्कुराहट, वही मजे से उसके साथ हंसती थी, मुस्कुराती थी, इंप्रेस हो जाती थी। द वाइट म्यूल, सफ़ेद खच्चर पर शी रोड वह सवारी करती थी। उसके बारे में डेली रूटीन का बता रहा है कि द वाइट म्यूल, सफ़ेद खच्चर पर शी रोड वह सवारी करती थी, विद राउंड द टेरेस, जो टेरेस था उसके चारों ओर। All and each would draw from her alike the approving speech, all यानी सभी लोग, एंड ईच और प्रत्येक व्यक्ति, वुड ड्रॉ वो खींच लेता था, फ्रॉम हर उससे, अलाइक समान रूप से खींचना यानी प्राप्त कर लेता था, the approving speech, approving speech यानी प्रशंसा भरे प्रशंसा भरे शब्दों को प्राप्त कर लेता था, यानी सभी की प्रशंसा करती थी वो। और ब्लश या फिर मुस्कुराहट, यानी कोई कुछ भी करता था ना उसके लिए तो उसको प्रशंसा कर देती थी, या ब्लश यानी हर किसी मुस्कुराहट दे दी थी, एटलीस्ट कम से कम, कम से कम ब्लश तो यानी हंसती तो थी, और हंसती भी नहीं थी तो कम से कम ब्लश तो करती थी वो। शी थैंक्ड मैन, वह लोगों का धन्यवाद करती थी। गुड, अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है, लोगों का धन्यवाद करती है, थैंक यू बोलती है, अच्छी बात है। बट थैंक्ड लेकिन धन्यवाद किया उसने, समहाउ किसी ना किसी तरीके से, I know not how, मैं नहीं जानता कैसे, बता भी रहा है और बताना भी नहीं चाहता। अब आगे बताएगा, लोगों का धन्यवाद करती थी, गुड अच्छी बात है, बट थैंक लेकिन धन्यवाद करती थी, समहाउ किसी तरीके से, I know not how, मैं नहीं जानता कैसे। अब आगे बता रहा है कि एज इफ मानो कि शी रैंक्ड, रैंक्ड यानी महत्व देना, उसने महत्व दिया my gift of a nine hundred years old name, यानी नौ सौ वर्ष पुराना एक गिफ्ट था मेरा जो हमारे पीढ़ियों से चला आ रहा था, उस गिफ्ट को मैंने उसको दिया। तो उसको उसने किस रैंक्ड यानी उसने क्या महत्व दिया, विद एनीबडीज गिफ्ट, किसी भी, किसी के भी गिफ्ट के जो प्राप्त करती थी, यानी किसी के भी गिफ्ट के साथ ही उसने क्या कर दिया, उसको महत्व दे दिया। यानी किसी के भी गिफ्ट को जैसा महत्व देती थी ना वैसा ही महत्व उसने मेरे नौ सौ साल पुराने एक गिफ्ट था उसको महत्व दिया। अब बताओ यार, मैं उसका हस्बैंड हूँ, मैंने इतना अच्छा तोहफा दिया उसे, तो मुझे तो अच्छा अलग रेस्पॉन्ड मिलना चाहिए था ना, उसको वही रेस्पॉन्ड मिला जो नॉर्मल लोगों को मिलता था। इसीलिए उसके दिमाग में इतना गुस्सा आता था उसको, और ये बातें उसने कभी उससे शेयर नहीं की कि उसे इसकी ये बात बुरी लग रही है, उसको ये चीज़ पसंद नहीं उसमें, कभी बताया भी नहीं उसने ये बात। अब धीरे धीरे वो क्या ड्यूक के अंदर ये चीज़ें दिमाग में कीड़ा बनता गया और उसने दिमाग में बहुत ही ज़्यादा मतलब कहता भी नहीं था वो ये बातें और अंदर ही दिल ही दिल में उसके घुटता जा रहा था वो बहुत ज़्यादा। ठीक है, उसको इन बातों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था। वो कह रहा है कि उसने महत्व दिया मेरे 900 साल पुराने गिफ्ट को, किसी के भी गिफ्ट के समान। अब वो कह रहा है कि who would stoop to blame, लेकिन कौन झुकेगा ब्लेम यानी दोषारोपण करने के लिए कि अब वो आगे कह रहा है कि who would stoop, लेकिन कौन झुकेगा उसके सामने टू ब्लेम दोषारोपण करने के लिए। This sort of trifling, इस प्रकार की सॉर्ट ऑफ ट्रिफलिंग यानी बेकार की बातों के लिए। यार अब बता तो रहा है, खुद खुद ही बता रहा है जबकि कि ऐसा किया उसने, लेकिन अब ये भी कह रहा है कि अरे कौन झुकेगा इन सब बेकार की बातों के लिए, उससे उसके सामने कौन माफ़ किए कि यार तुमने ऐसा क्यों किया वैसा क्यों किया। अब आगे वो कह रहा है कि इवन हैड you skill, लेकिन यदि तुम चातुर्य रखते हो इन स्पीच बोलने में, यदि तुम बोलने में चातुर्य रखते हो विच आई हैव नॉट, जिसे मैं तो नहीं रखता, यानी मुझमें इतना चातुर्य नहीं था बोलने का कि उसके सामने ये कह दूँ तूने ऐसा क्यों किया वैसा क्यों किया। लेकिन वो कह रहा है कि अगर तुम, अगर आप कोई साहस रखते हो, if even had you, if sorry even had you skill, यदि तुम चातुर्य रखते हो इन स्पीच बोलने में विच आई हैव नॉट, जिसे कि मैं नहीं रखता, to make your will quite clear, तो तुम क्या कर सकते हो, तुम्हारी विल यानी इच्छा को क्वाइट क्लियर बिल्कुल स्पष्ट रख सकते हो टू सच एंड वन, इस प्रकार के एक व्यक्ति के सामने। यानी इस प्रकार के एक व्यक्ति यानी कोई इस प्रकार की आपकी भी कोई डचेज हो या कोई आपकी भी वाइफ हो, तो उसके सामने आप अगर आपको गुस्सा आता है किसी बात पर तो सीधे क्लियर कर दो उसके सामने ऐसी बातें। लेकिन मुझमें तो क्या था, साहस नहीं था ना बोलने का। अगर आप में स्पीच है, स्किल है, तो आप क्या कर सकते हो, स्पष्ट रूप से कह दो उनके सामने जो कहना है। एंड से, और आप कह सकते हो, क्या कहोगे आप कि जस्ट दिस और दैट, कि ये बात और दैट वो बात, इन यू तुम्हारे अंदर, डिसगस्ट मी मुझे नफरत पैदा करती है, नहीं मुझे बहुत बुरी लगती है, नाराज़ कर देती है मुझे। हेयर यू मिस, यहाँ पर तुमने गलती कर दी, और देयर वहाँ पर एक्सीड द मार्क, तुमने अपनी हदों को ही पार कर दिया, ऐसा कह सकते हो तुम। यानी कभी तुम्हें अपनी डचेस की बात, यानी इस प्रकार के एक व्यक्ति की तुम्हें कभी बात बुरी लगे ना, अगर तुमने बोलने का चातुर्य है तो तुम क्या कहोगे उससे कि यार तेरे अंदर ये बात और वो बात मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बहुत नाराज़ किया, तूने वहाँ पर गलती करी, वहाँ पर तो तूने हदों को ही पार कर दिया यार, इस तरह की बात उनसे कर सकते हो। And if she let herself be lessened, और इस प्रकार उसने खुद में लेसेंड सो यानी सुधार भी कर लिया। अगर तुम्हारी वाइफ या कोई इस प्रकार का एक कोई व्यक्ति होगा, अगर जैसे मेरी डचेस थी, इस प्रकार के व्यक्ति ने अगर सुधार भी कर लिया, नोर प्लेनली सेट, तो वह पूर्ण रूप से स्पष्ट नहीं कर पाएगी हर विट्स अपने विचारों को टू योर्स तुम्हारे प्रति। सुधार तो कर लेगी लेकिन अपने विचार यानी अपने मन की बात नहीं बोल पाएगी तुमसे। फिर फोरसूथ तसल्ली देने के लिए एंड मेड एक्सक्यूज़, वो क्या कहेगी, बहाने बनाएगी, तुमको तसल्ली देगी वो और बस बहाने बनाएगी, हाँ अगली बार नहीं करूँगी, और, और फिर और कुछ गलती हो जाए तो बहाने बनाएगी फिर वो। Even then would be some stooping, अब वो कह रहा है कि अगर ऐसा कर दूँ ना मैं कि उसके बारे में यूँ कह दूँ कि यार तुमने ऐसा क्यों किया वैसे क्यों किया, फिर वो बहाने बनाएगी, ये सब बातें होंगी, तो वो कह रहा है कि even then would be some stooping, तब तो ये क्या होगा, झुकना होगा, यानी उसके आगे झुकना होगा। And I choose never to stoop, और मैंने कभी झुकना नहीं सीखा।
यानी एक बहुत ही ज़्यादा उसका कैरेक्टर जो है वो काफ़ी क्रूल बताया गया है। जो जैसे कि डचेज है वो तो काफ़ी इनोसेंट बताई गई है, लेकिन जो ड्यूक है, ड्यूक को काफ़ी मर्सीलेस बताया गया है। अभी इतना मर्सीलेस बताया गया है, उसके जो मर्सीलेस वर्ड्स आने वाले हैं अब वो देखना आप गाइज, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, उनको आप ज़रूर नोटिस करना, ठीक है। अब वो कह रहा है कि even then would be some stooping, तब तो ये क्या होगा, उसके आगे झुकना होगा। And I choose never to stoop, और मैंने कभी झुकना नहीं सीखा, कभी झुकना नहीं सीखा। ओ सर, अरे श्रीमान, she smiled, वह मुस्कुराती थी। अच्छी बात है भाई। ओ सर, अरे श्रीमान, she smiled, वह मुस्कुराती थी। नो डाउट, निसंदेह, यानी निसंदेह मुस्कुराती थी वो। वेन एवर I passed, जब कभी मैं उसके पास से गुजरता था। वेन एवर, जब कभी भी, आई पास्ड में गुजरता था हर उसके पास से, यानी मैं उसके पास से जब कभी भी गुजरता था वो मुस्कुरा देती थी। बट हू पास्ड, लेकिन जो कोई भी गुजरता था, विदाउट मच, बिना किसी, without much the same smile, बिना किसी कारण के वही सेम मुस्कुराहट, यानी सेम स्माइल। भाई मैं उसके पास से जा रहा हूँ तो मुस्कुरा देती थी, कोई दूसरा जा रहा है तब भी वही मुस्कुराती थी भाई। अब मुझे इस बात पे गुस्सा आ गया। दिस ग्रू, और ऐसा बढ़ता गया, दिस ग्रू यह है गुरु यानी बढ़ता गया, हर बार होता था ऐसा, और ये बढ़ता गया उसका ये नाटक। I gave commands, फिर मैंने क्या किया, I gave commands, मैंने आदेश दे दिए। अब आ रही है ट्रेजिक लाइन, बहुत ही ज़्यादा ट्रेजिक लाइन से, ये पैथेटिक लाइन से अंडरलाइन करना। Then all smiles stop together, ये जो फाइव ट्रेजिक वर्ड्स माने गए हैं रॉबिन्सन, जो रॉबिन्सन है उन्होंने इसे ट्रेजिक लाइन्स, ट्रेजिक वर्ड्स कहे हैं, फाइव ट्रेजिक वर्ड्स। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आता है इस पर कि रॉबिन्सन के फाइव ट्रेजिक वर्ड्स कौन से माई लास्ट डचेस के, तो वही है then all smile stopped together, ये फाइव वर्ड हैं, बहुत ही ज़्यादा ट्रेजिक वर्ड्स हैं, क्योंकि तब इसका मतलब है then all smiles stop together, तब मैंने जब कमांड आदेश दे दिए थे ना मैंने, तब क्या हुआ, ऑल स्माइल्स स्टॉप्ड टुगेदर, सारी मुस्कुराहट एक साथ रुक गई, यानी मारने के आदेश दे दिए और उसकी मृत्यु हो गई, यानी मर गई वो, सारी मुस्कुराहट रुक गई। ज़्यादा मुस्कुराती थी ना दूसरों के साथ भी, मेरे साथ भी वही मुस्कुराहट, यार मुझे गुस्सा आ गया, मैंने आदेश दे दिए मारने के। Then all smiles stop together, तब सारी मुस्कुराहट एक बार में रुक गई। There she stands, और अब देखो वहाँ पर खड़ी है एज if मानो कि अलाइव जीवन तो अच्छी, अगर मेरी बात मान लेती यार, अगर ऐसा बिहेव नहीं करती यार तो क्या होता, आज जिंदा होती, लेकिन अब देखो कहाँ पर खड़ी है, वहाँ तस्वीर में खड़ी है, अब देखो मानो कि अलाइव हो। We will please you rise, अब अब कह रहा है उसको क्या आप उठेंगे, और उससे उठने के लिए कह रहा है। We will meet, हम मिलेंगे the company below, नीचे कंपनी यानी कोई व्यक्ति है उससे हम नीचे मिलेंगे, अब चलो नीचे चलना है, यानी ऊपर थे वो लोग, अब वो सी-, नीचे आने के लिए बात कर रहा है कि चलो उठो भाई, अब, अब हम नीचे जो कंपनी है उससे मिलेंगे, यानी कोई व्यक्ति है नीचे आया हुआ है उससे हम मिलेंगे। Then तब I repeat, मैं दोहराता हूँ, the count your master's non munificence, अब यहाँ पर वो कह रहा है कि देखिए उस मैसेंजर से कह रहा है जो कि काउंट का मैसेंजर है, तो उससे कहता है कि I repeat, अरे मैं दोहराता हूँ, द काउंट योर मास्टर, तुम्हारा जो मालिक है ना काउंट, जिसके लिए तुम नौकर हो, तुम्हारा, तुम्हारा जो तुम नौकर हो और तुम्हारा जो मालिक काउंट है, तो उसके लिए कह रहा है कि द काउंट योर मास्टर, जो मास्टर है यानी तुम्हारा जो मालिक काउंट है ना, उसकी नॉन म्यूनिफिसेंस यानी उसकी जो प्रसिद्ध उदारता है, प्रसिद्ध उदारता यानी बहुत ही ज़्यादा पैसे वाला था वो और बहुत ही उदार हृदय का था, यानी जो जिसकी बेटी के लिए रिश्ता लेके आया था ना, ये काउंट की बेटी के लिए रिश्ता लेके आया था ये मैसेंजर, तो उसका जो मालिक था मैसेंजर का वो काउंट था, तो उसके बारे में वो कह रहा है कि जो काउंट है उसकी जो प्रसिद्ध उदारता है इज़ एम्पल वारंट, वो पुख्ता प्रमाण है, that no just pretence of mine, कि मेरा कोई भी उचित दावा ऑफ डाउरी दहेज का विल बी डिसअलाउड, उसे ठुकराया नहीं जाएगा। यानी मुझे पता है कितना उदार है, कितना पैसा वाला, अगर मैं दहेज की बात करूंगा ना तुमसे तो ठुकराना मत उस बात को। इसलिए कह रहा है कि ये तुम्हारे उदारता है ना उसकी वो पुख्ता प्रमाण है, एम्पल वारंट यानी प्रमाण है इस बात का कि यार वो ठुकराएगा तो नहीं मेरी डाउरी को, ठीक है। दो यद्यपि his fair daughter self, उसकी जो उसकी जो फेयर यानी सुंदर जो पुत्री है, यानी उसकी बात ही कर रहा है वो कि तुम्हारी उसकी जो सुंदर पुत्री है, एज I अवॉव्ड, जैसा कि मैंने जोर देकर कहा था, एट स्टार्टिंग प्रारंभ में, इज़ माई ऑब्जेक्ट, वही मेरा लक्ष्य है, यानी अब उससे शादी करनी है मुझे। अब बीच में वो कह रहा है नहीं, अरे नहीं नहीं, we will go together down, हम साथ साथ नीचे जाएंगे। क्या हुआ था कि जो लिसन, जो मैसेंजर था वो एक कदम आगे निकल गया था उससे, तो उसको रोकते हुए कह रहा है अरे नहीं नहीं, हम साथ साथ नीचे जाएंगे भाई, आगे कैसे बढ़ गए आप, साथ साथ चलेंगे। क्योंकि उसको क्या है, सीढ़ी से नीचे उतर रहे थे और वहाँ पर कुछ तस्वीरें लगी थी वहीं पर वॉल पर, उस दीवार पर जहाँ से सीढ़ी से नीचे उतर रहे थे तो उस दीवार पर कुछ तस्वीरें लगी हुई थी, तो उनके बारे में बताना भी था उसको। तो वो कहता है अरे नहीं नहीं आप, हम लोग साथ में नीचे जाएंगे भाई, इतनी क्या जल्दी है, ठीक है। वो कहता है कि सर, अरे श्रीमान, नोटिस, अरे ध्यान दो नेपच्यून, ये जो तस्वीर है नेपच्यून की, इस पर ध्यान दो, दो यद्यपि टैमिंग अ सी हॉर्स, इसने क्या किया, टैमिंग, इसने टैमिंग यानी होता है कि गुलाम बनाना, इसने गुलाम बना दिया था सी हॉर्स यानी एक समुद्री घोड़े को। एक तस्वीर थी वहाँ पर नेपच्यून की जिसने कि समुद्री घोड़े को एक गुलाम बनाया था। थॉट अ रेरिटी, तुम इसे क्या समझो, तुम इसे दुर्लभ वस्तु समझो। देखिए जो यहाँ पर जो दिखाया गया है नेपच्यून, उसकी जो तस्वीर है वो जिस तरह से टैमिंग सी सी हॉर्स, तो यहाँ पर समुद्री घोड़े को जो गुलाम बनाया, तो समुद्री घोड़े को जो गुलाम बनाया तो उसी प्रकार बता रहा है कि उसकी पत्नी को भी वो गुलाम बनाता था, यानी वो एक टैमर था, वाइफ टैमर था, वो पत्नी को गुलाम बना के रखना चाहता था, तो इसीलिए वो तस्वीर भी उसने लगा रखी थी। अब वो उससे कह रहा है थॉट और रेरिटी, इसे तुम क्या समझो, समझो एक दुर्लभ चीज समझो, समझो इसको, विच जिसे कि क्लॉस ऑफ इंसबर्ग, इंसबर्ग जगह का जो क्लॉस है मूर्तिकार है उसने कास्ट इसे परिवर्तित कर दिया इन ब्रॉन्ज कांसे में फॉर मी, मेरे लिए, यानी मेरे लिए कांसे में बना के दिए इस मूर्ति को उसने, तो इसको तुम एक रेरिटी समझो, एक दुर्लभ वस्तु समझो। ठीक है दोस्तों, तो I hope आप सभी को ये जो ट्रांसलेशन है बहुत ही पसंद आया होगा। एंड I wish अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलिए। और अगर आपने मेरे चैनल पर आप न्यू हैं तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thank you so much guys.